नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, आज हम जिस टॉपिक पे बात करने जा रहे हैं, वो खासकर उन पेरेंट्स के लिए जो सोचते हैं कि मेरा बच्चा intelligent कैसे बने, मेरा बच्चा GENIUS कैसे बने, या फिर मेरा बच्चा सब बच्चों से smart कैसे बने। तो चलिए जानते हैं कि हम ऐसा क्या करें जिससे हमारा ये सपना भी पूरा हो जाए। देखिए, घर में जब से बच्चा पैदा होता है, तब से लेकर माँ बाप उस बच्चे को लेकर कोई ना कोई सपना देखने लगते हैं। मेरा बच्चा बड़ा होकर आईएएस बनेगा, पीसीएस बनेगा, डॉक्टर बनेगा, इंजीनियर बनेगा, फिर एस्ट्रोनॉट बनेगा, पायलट बनेगा और न जाने क्या क्या। लेकिन जानने वाली बात यह है कि उस सपने को पूरा करने में उस बच्चे का साथ सिर्फ टेन परसेंट लोग देते हैं, नाइन्टी परसेंट लोग सिर्फ सपने देखते हैं और बच्चों से उम्मीदें करते हैं कि मेरा बच्चा ये करेगा। इनका कोई उसमें सपोर्ट नहीं होता है। लेकिन ये सब वीडियो भी उन्हीं नाइन्टी परसेंट लोगों के लिए है जो सिर्फ सपने देखते हैं। और मैं इस वीडियो के माध्यम से बताना चाहूँगी कि आप लोग अगर थोड़ा सा सहयोग कर दें तो आपका बच्चा ज़रूर ऐसा कर पाएगा जैसा आप सोचते हैं। दो तीन बातों पे हमें ध्यान देना होगा। सबसे पहली चीज़ मैं आपको बता दूँ कि पहली बात वो है जो हमें बच्चों को डेली बेसिस पे करनी होगी। बच्चों के साथ हमें थोड़ा सा टाइम बिताना पड़ेगा और उनको डेली एक मोरल स्टोरी सुनानी पड़ेगी। आप जानते हैं कि बच्चों को स्टोरी और गाने बहुत अच्छे लगते हैं, तो स्टोरी में बच्चों का इंटरेस्ट भी बहुत ज़्यादा होता है। अब वो स्टोरी बच्चों को सुनाने के लिए आपको थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी और यकीन मानिए स्टोरी बच्चों को क्रिएटिव बनाती है। और ऐसा करके आप देखिएगा, ज़रूर आपके बच्चे को इस पर प्रोग्रेस दिखाई देगा। दूसरी चीज़ है, बच्चों को कभी ब्लेम मत करिए, बच्चों में कमियां मत ढूंढिए। जैसे बहुत से लोग कहते हैं कि तुम कुछ नहीं कर सकते, बाकी बच्चे ये कर रहे हैं वो कर रहे हैं, तुम्हारे दोस्त इतने आगे हैं, उनको ये आता है वो आता है, पर तुम्हें तो कुछ भी नहीं आता। मीन्स आप अपने बच्चों में सिर्फ और सिर्फ कमियां ढूंढ रहे हैं। तो स्टॉप सेइंग लाइक दिस, अपने बच्चों के साथ ऐसा कहना बंद कर दीजिए। देखिए, कमियां ढूंढने से क्या होता है ना, आप भी दुखी होते हैं और बच्चा भी। आप इस बात से दुखी होते हैं कि मेरा बच्चा ऐसा क्यों नहीं है, और बच्चा इस बात से दुखी होता है कि क्या मैं ऐसा ही हूँ जैसा मेरे मम्मी पापा सोचते हैं मेरे बारे में, जैसा वो मुझे कहते हैं, इसका मतलब कि मैं कुछ नहीं कर सकता। मीन्स अभी से आप अपने बच्चे को डाउन करते जाते हैं और आगे चल कर के वो बच्चा एकदम फुल स्टॉप लगा लेता है, कुछ नहीं कर पाता।
सो इसलिए मैं कह रही हूँ कि अपने बच्चों की कमियों को ढूंढना बंद करिए। अगर आप में, आपके बच्चे में कोई कमी है तो उसमें बहुत सारी अच्छाइयाँ भी होंगी। आपका बच्चा हो सकता है कि आप सोचते हैं आईएएस बने, वो आईएएस में उसका इंटरेस्ट ना हो, लेकिन हो सकता है वो ड्राइंग अच्छी करती हो, ड्राइंग अच्छा करता हो, सॉरी, हो सकता है कि वो सिंगिंग अच्छा करता हो, या मे बी ये भी हो सकता है कि वो कुकिंग में उसका इंटरेस्ट हो, प्ले में इंटरेस्ट हो। एक एग्ज़ाम्पल, क्योंकि सबको पता है सचिन तेंदुलकर बहुत पढ़े लिखे नहीं हैं, लेकिन क्या उनके माँ बाप ने ऐसा सोचा कि इसको पढ़ लिख कर आईएएस बनना चाहिए? नहीं। और उनको आज क्रिकेट का भगवान कहा जाता है, सिर्फ उनकी एक क्वालिटी की वजह से जो उनके माँ बाप ने उनके में देखी। ये एग्ज़ाम्पल सिर्फ मैं इसलिए बता रही हूँ क्योंकि हो सकता है ऐसी ही कोई क्वालिटी आपके बच्चे में भी हो, उसी को ढूंढिए। और तीसरी मोस्ट इम्पॉर्टेंट बात है, अपने बच्चे को प्रेस करिए, मीन्स उसकी तारीफ़ करिए। आप वो कुछ भी करता हो उसकी तारीफ़ करिए, वेल डन, शाबाश, तुम कर सकते हो, you can do it, wow, excellent, ये सब वर्ड यूज़ करके आप बता सकते हैं कि मेरा बच्चा बहुत अच्छा कर रहा है। जानते हैं, सब एक उसके में हैबिट डाल दीजिए क्वेश्चन करने की। पहले तो आप उसका आंसर खुद दीजिए और फिर धीरे धीरे उस बच्चे से वो क्वेश्चन खुद करवाइए। मीन्स आप जहाँ भी हो, आपका बच्चा तो आसपास रहेगा ही। मोस्टली टाइम स्पेंड कौन करता है बच्चों के साथ? मम्मा। और मम्मा लोग से ये बात मैं कहना चाहूँगी कि आपका बच्चा आपके साथ घर में रहता होगा, किचन में रहता होगा, या फिर बेडरूम, ड्राइंग रूम, एनीवेयर कहीं भी रहता ही होगा। जहाँ भी आपके पास वो रहे, जो चीज़ें आपके सामने दिखे, एक क्वेश्चन उसके माइंड में सेट कर दीजिए, व्हाट इज़ दिस. अगर उसको नहीं पता है तो आप उसका आंसर दीजिए, लेकिन अगेन फिर ये क्वेश्चन करिए, व्हाट इज़ दिस. और वो बच्चा आपकी तरह हैबिचुअल होने लगेगा और एक दिन देखिएगा वो खुद बिना आपके कहे ही व्हाट इज़ दिस आंसर भी रिप्लाई करेगा। और ये क्वेश्चन की आदत उसको कुछ आगे क्या बहुत आगे ले जा सकती है। मैंने आप लोगों को दो तीन बातें बताई। First, stop saying you can't do it, means ये कहना बंद कर दीजिए कि तुम कुछ नहीं कर सकते। दूसरी बात, स्टोरी सुनाइए। और मोस्ट इंपॉर्टेंट बात कि आप अपने बच्चे की तारीफ़ करना सीख लीजिए। ये दो तीन चीज़ें करके देखिए, आपका बच्चा वो कर दिखाएगा जिसके बारे में आपने सोचा है।